तो क्या आपने अपने फ़ोन को रीसेट किया है? रीसेट करने के बाद अपना वही पुराना वाला email id login करना चाहते हैं तो आप कैसे login करेंगे? जैसे मैंने अपने इस फ़ोन को अभी अभी रीसेट किया हुआ है और यहाँ पर हम अपने फ़ोन में अपना वही वाला पुराना वाला email id login करना चाहते हैं तो हम कैसे login कर सकते हैं इस वीडियो के अंदर डिटेल्स में बताएंगे। अगर आप अपने फ़ोन को रीसेट करना चाहते हैं और अभी तक आपने रीसेट नहीं किया है तो आप वो वीडियो देख सकते हैं जिसमें आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप पे बताया हुआ है रीसेट कैसे करते हैं और अपने फ़ोन को ओपन कैसे करते हैं। इसमें आपको बताने वाले हैं कि आखिरकार पुराना वाला email id login कैसे करते हैं। तो यहाँ पर आपको साइन इन पर क्लिक करना है। जैसे आप साइन इन पर क्लिक करेंगे इस तरीके से आपके सामने पेज आ जाएगा। थोड़ा सा आपको वेट करना होगा और आपके सामने email id डालने का पेज आ जाएगा। तो थोड़ा सा हम इंतजार करते हैं। इस तरीके से पेज आ चुका है। यहाँ पर आपको करना क्या है कि आपको email id डाल देना है। अगर बाई चांस आपको email id नहीं पता है तो आपको फॉरगेट ईमेल पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा। फिर आपको यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है। तो इस तरीके से आपके सामने पेज आएगा। यहाँ पर आपको करना क्या है कि अपना नेम डाल देना है जिस नाम से आपने email id बनाया हुआ था। तो हम यहाँ पर क्लिक करके अपना नेम डाल देते हैं। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे और अपना नेम डाल देंगे, इस नाम से बनाया हुआ था। उसके बाद नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आपके नाम के जितने सारे email id आपने अभी तक बनाया होगा इस मोबाइल नंबर का यूज करके सारे के सारे आ जाएंगे। तो हम यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अभी हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पर ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा जैसा कि हमारा हो चुका है। थोड़ा सा इंतजार करेंगे। अब आप देख सकते हैं सारे के सारे email id हमारे पास आ चुके हैं, जितने सारे इस मोबाइल नंबर का यूज करके email id बने हुए हैं। यहाँ पर आपको चूज करना है कि आपका email id कौन सा है। तो हमारा ये वाला है, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही आप अपने email id पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपने मेल आईडी का पासवर्ड डालना होगा। अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है तो यहाँ से अपने पासवर्ड को आप फॉरगेट कर सकते हैं, यानी कि नया बना सकते हैं। इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस वीडियो को आप बाद में जरूर चेकआउट कर लेना। तो हम यहाँ पर अपना पासवर्ड फिलअप कर देते हैं। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे इस तरीके से पेज आ जाएगा। थोड़ा सा आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है, एस I am N पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने आ जाएगा welcome और उसके बाद I agree पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे थोड़ा सा और आपको यहाँ पर इंतजार करना होगा। जैसे आप इंतजार करेंगे, इंतजार करने के बाद चेकिंग इन्फो चलेगा। उसके बाद आपका जो मेल आईडी होगा वो आपके फ़ोन में login हो जाएगा। एक्सेप्ट कर देना है, यानी कि आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है, एक्सेप्ट पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपको इंतजार करना है। उसके बाद जो आपका मेल आईडी होगा वो login हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो हमारा प्ले स्टोर है अब यहाँ पर ओपन हो चुका है और अब हमारा यहाँ पर मेल आईडी हमें देखने को मिल जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा जो मेल आईडी है वो हमें देखने को मिल चुका है। ये हमारा मेल आईडी है और हमारा login हो गया है। अब अपने प्ले स्टोर से हम आसानी से ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसी तरीके से आप अपनी मेल आईडी को आप login कर सकते हैं फ़ोन को रीसेट करने के बाद।